नमस्कार आदाब दोस्तों, Hind Voice में आपका स्वागत है। मैं इकराम। कल से एक खबर मैंने से मीडिया और सोशल मीडिया के माध्यम से आप लोगों ने देखी होगी कि देवबंद का दारुल उलूम मदरसा भी रजिस्टर्ड नहीं है, वो भी गैर मान्यता प्राप्त है। इसके बाद तमाम सोशल मीडिया पर इसको लेकर बहस हो रही है, डिबेट हो रही है कि जो मदरसा जो मदरसे के संचालक मदरसे के सर्वों का विरोध कर रहे थे, अब उनकी पोल खुलती नजर आ रही है क्योंकि उनका मदरसा खुद गैर मान्यता प्राप्त है। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता दूं, गैर मान्यता प्राप्त ज़रूर है लेकिन गैर कानूनी नहीं है। मीडिया ये बात आपसे छिपा रहा है, पूरी बात आपको बताता नहीं, आप लोग सिर्फ हेडलाइंस पढ़ लेते हैं, उस खबर की तह में नहीं जाते हैं। मैंने क्यों कहा कि गैर मान्यता प्राप्त ज़रूर है लेकिन गैर कानूनी नहीं है। देखिए, जब भी आप कोई शिक्षा संस्थान या कुछ इंस्टीट्यूशन खोलने की बात करते हैं तो आज के टाइम में क्या है कि कुछ ना कुछ सोसाइटी या एनजीओ या फिर आपको संस्थाएं रजिस्टर्ड करानी होती है, जिसके तहत इन चीज़ों में ये भी है कि आप इनसे कोई भी शिक्षा संस्थान चला सकते हैं। बस अब आप समझ गए होंगे कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ। तो दारुल उलूम मदरसा जो है वो भले ही मदरसा बोर्ड की तरफ से रजिस्टर्ड नहीं है, लेकिन सोसाइटी के एक्ट में वो रजिस्टर्ड है। ये बात गोदी मीडिया छिपा रहा है। पूरी खबर यह है कि जब मदरसों का सर्वे हुआ तो तमाम ऐसे सर्वे आए जिसमें तकरीबन 306 मदरसे जो मदरसा बोर्ड से मान्यता प्राप्त नहीं है, बगैर मान्यता के वो चल रहे हैं, संचालित किए जा रहे हैं और अब उन पर जांच भी हो सकती है। लेकिन वो किसके तहत चल रहे हैं ये बात गोदी मीडिया नहीं बताता। और उन 306 मदरसे में एक दारुल उलूम मदरसा भी है। इन सभी मदरसों की जब जांच कर रहे थे और ख़ासकर सहारनपुर ज़िले के डीएम जब ये जांच करने के लिए दारुल उलूम पहुंचते हैं तो वहां देखते हैं कि वो यूपी मदरसा बोर्ड से तो रजिस्टर्ड नहीं है लेकिन गैर कानूनी नहीं है। उनका ये कहना है कि दारुल उलूम मदरसा बोर्ड में तो रजिस्टर्ड नहीं है लेकिन इसे अवैध करार कहा जा सकता है, ये अवैध नहीं है क्योंकि ये सोसाइटी एक्ट के तहत चल रहा है। तो बस यही एक छोटी सी बात थी जिसे गोदी मीडिया चिल्ला चिल्ला कर बोल रहा है कि इनका सबसे बड़ा इदारा जो है वही रजिस्टर्ड नहीं है, तो इसलिए ये मदरसे के सर्वों का विरोध कर रहे हैं। मदरसे के सर्वों का ज़्यादातर विरोध तो नहीं हुआ, लेकिन कुछ लोगों ने जानबूझकर इस तरह की वीडियोस बनाई जिससे ये माहौल बनाया जा सके कि देखिए ये लोग मदरसे का विरोध कर रहे हैं। ज़बरदस्ती कुछ मदरसों में कुछ पत्रकार घुसे जिन्होंने इस तरह की बातें की, इस तरह का मुद्दा बनाया कि ये मदरसों का जो है विरोध कर रहे हैं, सर्वों का विरोध कर रहे हैं। क्योंकि गवर्नमेंट ये देखना चाहती थी इन सर्वों में, जिस तरह के गवर्नमेंट की तरफ से हवाला दिया गया कि हम ये चेक कर रहे हैं कि जो बच्चे यहाँ पर पढ़ रहे हैं क्या वो ठीक हालत में यहाँ रहते हैं, उनके पास ठीक तरह से खाना पहुँचता है, उनका यानी कि लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड क्या है, वो किस तरह से रहते हैं, क्या खाते हैं, क्या पीते हैं और वो कहाँ के रहने वाले हैं और एक मदरसे में कितने बच्चे पढ़ रहे हैं।
ये सारी चीज़ें चेक करने के लिए सर्वे कराया गया था और इसमें यह भी देखना था कि ये मदरसे कहाँ से रजिस्टर्ड हैं, किस तरह से चल रहे हैं। तो जो मदरसा बोर्ड की तरफ से मदरसे रजिस्टर्ड होते हैं उनमें मदरसा बोर्ड जो है, यूपी मदरसा बोर्ड कुछ हेल्प भी करता है। और इसके अलावा जो सोसाइटी एक्ट के तहत चल रही हैं, यानी कि जिन लोगों ने सोसाइटी बनाई हुई है, एनजीओ बनाई हुई है, जिसके तहत ये चीज़ें हो रही हैं, वो ज़्यादातर उनसे चल रहे हैं। तो उसमें कुछ मदरसे थे जो मदरसा बोर्ड से रजिस्टर्ड नहीं थे, बस उसी पे हल्ला मचा रहा है, लेकिन पीछे की बात कोई नहीं बता रहा, उसी में दारुल उलूम का नाम भी जोड़ दिया गया। तो डीएम का यहाँ पर साफ कहना है कि गैर मान्यता प्राप्त ज़रूर है, लेकिन गैर कानूनी नहीं है, इसे अवैध नहीं कहा जा सकता। तो ये खबर दारुल उलूम की तरफ से थी। आप लोग नीचे कमेंट कर सकते हैं, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। बाकी सभी खबर देखने के लिए Hind Voice को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर किसी नई खबर के साथ।